अगर आप सही खाएं और अपने शरीर के साथ कुछ चीजें करें, आप अपनी नींद की ज़रुरत कम कर सकते हैं। अब मैं थोड़ा आलसी हो गया हूँ और अब मैं लगभग साढ़े चार घंटे सो रहा हूँ। हमें किस तरह का खाना खाना चाहिए ताकि हमारा जीवन अपनी पूरी शमता तक पहुँच जाए, खासकर कॉलेज या स्कूल जाने वाले चातर के लिए। तो भोजन कैसा होना चाहिए, हमें ये समझना चाहिए, भोजन कोई धर्म नहीं है, भोजन कोई संस्कृती नहीं है, भोजन बस इस मशीन के लिए इंधन है, हाँ, स्वाद को लेकर संस्कृतिक पहलू हो सकते हैं, समय के साथ भोजन पर धार्मिक रंगत भी चड़ सकती है लेकिन मूल रूप से भोजन इस शरीर के लिए इंधन है तो किस तरह के भोजन से ये अपने अंदर कम से कम संघर्ष से काम करेगा और जादा से जादा असरदार होगा तो मान लीजे आपने पेट्रोल कार खरीदी और उसमें डीजल भर दिया ये फिर भी थोड़ा बहुत चल लेगी लेकिन अपने बहतेरीन स्तर पर नहीं चलेगी इसी तरह आप तरह तरह का खाना खा सकते हैं और फिर भी शरीर किसी तरह चलता है लेकिन जिन संप्रदायों ने साफधानी से खाना खाया है आप साफ तोर पर उनके काम करने के तरीके बुद्धी के इस तरवेगरे में एक स्पष्ट अंतर देख सकते हैं तो भारत में हमने अलग-अलग लोगों के लिए भोजन अलग-अलग तरह से तै किया अगर आप मेहनत का काम करते हैं तो आप एक तरह से खाते हैं क्योंकि आपको शारीरिक मजबूती चाहिए अगर आप किसी तरह का व्यपार और दूसरे किस्म की गत्विधिया कर रहे हैं तो आप अलग खाना खाते हैं अगर आप सैनिक हैं तो आपका भोजन अलग होता है और अगर आप पढ़ाई अध्यात्मिक प्रक्रिया और जीवन के सुक्ष्म पहलियों में हैं तो आप अलग खाना खाते हैं अगर आप पढ़ रहे हैं तो किसी चीज़ पर फोकस रहना सबसे बड़ी चुनौती होती है वो कोर्स की बेकार किताब मुझे माफ करें जो करें जाकर बढ़ाई नहीं लिए लिखी गई है ये सबके समझ पाने के लिए है ये बहुत बुधिमान छात्रों के लिए नहीं लिखी गई है ये एक आम नुस्खे के रूप में लिखे गई है जो हर कोई समझ जाए लेकिन कोर्स की उसी किताब को पढ़ना बहुत सारे लोगों के लिए कितनी मेहनत का काम है उसे समझने के लिए उन्हें दस बार पढ़ना पढ़ता है लिकिन आप बिस्तर में लेट कर एक प्रेम कहानी पढ़ते हैं आपको हर शब्द याद रहता है हाँ या ना? कैसे? तो आपमें यादाश्ट की कमी नहीं है आपमें फोकस की कमी नहीं है बस इतना है कि कोर्स की किताब और आपमें तालमेल नहीं हो पा रहा है तो आपको एक उंचे स्तर के फोकस एक उंचे स्तर की भागिदारी की जरुरत है और एक शात्र के लिए एक दूसरा बड़ा दुश्मन ये है कि ये किताब नीन्द की गोली का काम करती है जैसे ही आप इसे खोलते हैं सिनेमा जाते हैं तो आप दो बज़े तक जगे रहते हैं नौ बज़े किताब खोलते हैं उसी समय आप लुढ़क जाते हैं तो नीन्द दूसरी बड़ी दुश्मन है तो आप किस तरह का खाना खाएं ताकि शरीर में जड़ता न रहे योगिक पदती में इसे हम ऐसे देखते हैं तमस, रजस और सत्व की बात करते हैं तमस का मतलब है जड़ता रजस का मतलब है गति विधिया लेकिन कोई संतुलन नहीं सत्व का मतलब है पूरी तरह से संतुलित उर्जा जब आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको एक बहुत संतुलित किस्म की उर्जा चाहिए क्योंकि आपको एक ऐसी चीज पर ध्यान केंदरित करना होता है जिसमें आपकी सुभाविक रूची नहीं है ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके साथ आपकी केमिस्ट्री मेल खाती हो अगर आपकी केमिस्ट्री तालमेल में है तो आप हमेशा उस चीज़ पर फोकस करते हैं, है ना, यहां रूची नहीं है, लेकिन आपको उस पर फोकस करना पड़ता है, इसके लिए आपको संतुलन और एक स्थिर मन चाहिए, इसके लिए आपको एक खास तरह से खाने की जरुवत है, सरलता से कहें, तो भोजन आपके चरीर में आहार नली से गुजरता है, आपके मुँ से मल द्वार तक एक पाइप है, पाचन प्रक्रिया के अलग-अलग चर्णों से होता हुआ, यह उससे गुजरता है, आप मैंसे कई लोग बायोलोजी पढ़ते हैं, हाँ, यह आहार नली से जाता है, अब शुरुवात हो जगत को देखें, तो शाकाहरी जानवर और मांसाहरी जानवर, यह दुनिया में जानवरों के दो मुख्य विभाजन है, एक वनस्पतियां खाते हैं, दूसरे मांस खाते हैं, अगर आप आहार नली की बनावट देखें, तो शाकाहरी और मांसाहरी जीवों में एक स्पष् के को देखें, सारे मांसाहरी जीव सिर्फ काटने की क्रिया करते हैं, जबकि शाकाहरी काटने और चबाने की क्रिया करते हैं, तो उनमें दाढ़े होती हैं, लेकिन मांसाहरी जीव में फैली वोई दाढ़े नहीं होती, उनमें बस छेनी जैसे और नुकिले दांत होते हैं, व आपको अपना खाना इसलिए चाबाना चाहिए, क्योंकि आपकी लार में इंजाइम होते हैं, अगर आप थोड़ा सा कच्चा चावल लेकर अपने मुह में एक मिनट रखें, आप देखेंगे कि यहीं मीठा हो जाता है, क्योंकि यहीं कार्बो हाइडरेट शुगर में बदल मुह में ही, तो अगर आप ढंक से खाते हैं, तब हम कहते हैं कि आपके पाचन का 30 से 50 फीसदी पाचन आपके मुह में ही हो जाना चाहिए, तो पाचन तंत्र का ये हिस्सा आधे या आन्शिक रूप से पचे खाने की उमीद कर रहा है, लेकिन अभी जैसे हम खा रहे हैं, अ इतनी उर्जा पैदा करने के लिए, जितना आपको खाना चाहिए, आप उससे बहुत जादा खाना खा रहे हैं, इसकी वज़े से शरीर में जड़ता आ गई है, क्योंकि इससे उससे कहीं ज़ादा भोजन को प्रोसेस करना पड़ रहा है, इसलिए जड़ता है, एक बार देखिए, ऐसा नहीं है कि आपको जबरदस्ती जागते रहना चाहिए, बात ये नहीं है, लेकिन अगर आप सही खाएं और अपने शरीर के साथ कुछ चीज़ें करें, तो आप देखेंगे कि तीन से चार हफ़तों में आप अपनी नींद की ज़रुत दो से तीन घंटे बस बैठने की मुद्र, आपके शरीर के जयामिती और सिस्टम में क्या जा रहा है, अगर आप बस इन दो चीज़ों को संभाल लें, तो आप देखेंगे कि आपकी नींद का कोटा कैसे कम हो जाएगा, बस आपकी जानकारी के लिए 25 सालों से जादा तर मैंने औसतन धाई घ गंटे सो रहा हूं, लेकिन हफते के सातों दिन, ठीक है, 365 दिन में बस ओन, ओन, ओन हूँ, लगबग हर दिन, मेरी बेटी ने एक महीने से फोन नहीं किया था, मैंने पूछा तुम्हारे साथ समस्या क्या है, तुम फोन क्यों नहीं करती, उसने कहा हर 6 गंटे में आप एक नहीं शहर में होते हैं, मुझे क्या करना चाहिए? मैंने कहा, ओके, ये वाकई सच है, कभी-कभी एक दिन में हम तीन शहरों में होते हैं, तो ये नौन-स्टॉप गतिविधी है, और आज मेरे पास कई लोगों ने ऐसा करना सीख लिया है, मेरे आसपास 100-500 लोगों की दिन चर्या इसी तरह है, बस ओसतन चार घंटे के नीन, हफ़ते के साथों दिन, वे बस ओन-ओन-ओन, हर समय ओन रहते हैं, और वे चिड़े नहीं रहते, वे परिशान नहीं रहते, वे प्रसन रहते हैं, वे शानदार लोग हैं, ऐसा इसलिए है, इसके कई पहलू हैं, लेकिन एक महत्वपून पहलू है भोजन, आप कैसे खाते हैं, सिर्फ यही नहीं कि आप क्या खाते हैं, ये भी महत्वपून है कि आप कैसे खाते हैं, क्योंकि भोजन एक जिवित पदार्थ है, आप सब लड़कियां एक आसान चीज़ें ये कर सकती हैं, अलग-अलग स्वास्थ के मुद्दे हैं, जड़ता और फोकस का मुद्दा है, आप अपने भोजन का 40-50 फीसेदी हिस्सा कच्चे भोजन के रूप में लें, यानि ये जिवित हो, इसे जिवित कोशिका होनी चाहिए, ये सबजी हो सकती है, फल, मुंफली, अंकुरी चना हो सकता है, आपके दुआरा खाये जाने वाले भोजन में कम से कम 40-50 फीसेदी को जिवित होना चाहिए, आप मुर्दा भोजन खाते हैं और आप जीना चाहते हैं, ऐसा करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि अब आपको मुर्दे को जगाना है, लेकिन अगर आप जीवित खाना खाते हैं, तो आप दे जिंद्रित हैं, उसी हद तक इस दुनिया में हर चीज आपको लाप पहुचाती है, है की नहीं? आपके फोकस का इस तरही तैक करेगा कि दुनिया आपके लिए फायदे मंद है या नहीं, है न? और जीवन का एक और पहलू, भोजन का एक और पहलू, जब आप कुछ खाए तो उसका जैनेटिक कोड सरल होना चाहिए, मतलब उसका सौफटवेर बहुत सरल होना चाहिए, सबजियां, फल, मुंगफली, अंकुरित चीज़ें, वे बहुत सरल हैं, जादा जटिल का मतलब है, जानवरों के मांस का कोड बहुत जटिल होता है, मान लीजे, आप एक जान जाष्ट का ढेर है, जिसका मतलब ही ये एक तरह का सौफटवेर है, है न, ये सबसे जटिल सौफटवेर है, इनसानी सौफटवेर धर्ती पर सारे जीवों में सबसे ज़ादा जटिल सौफटवेर है, तो अगर आप एक जानवर खाते हैं, खास कर अगर आप एक स्तंधरी क खाते हैं, तो उसकी जटिलता वैसी ही होती है, शायद ये इनसान जितनी जटिल ना हो, लेकिन उसी तरह की जटिलता, क्योंकि उसमें उसके अपने विचार और भावनाएं हैं, अब उस कोड को तोडने और अपने सिस्टम के साथ जोड लेने में, आप पूरी तरह से सफल न और पूंखळी या अंकुरित चीज़ें खाते हैं, ये काफी आसान है, अगर आपको मांसाहरी भोजन खाना ही पड़े, तो आपको वो खाना चाहिए, जो आपके कोड से सबसे दूर है, तो आम तॉर पर मचली और पानी के जीव आप से सबसे दूर हैं, तो अगर आपको म झाल झाल